आ गई Kahanitrain. ये train रोज रुकती है नए स्टेशन पर, मिलाती है आपको एक नई कहानी और कई नए किरदारों से। तो सब सवार।
आज की हमारी कहानी है pluto पत्रिका से, Rail Mein Kauva, और इसे लिखा है मंथन गुरंग ने। एक बड़े पुल के नीचे एक कौवा रहता था। वहां से बहुत सारी रेलगाड़ियां आती जाती थीं। सर्दी के एक दिन खूब सारी बर्फ गिरी। एक रेलगाड़ी पुल के नीचे खड़ी हो गई। एक कौवा ठंड से बचने के लिए उसमें घुस गया। डिब्बे में चारों तरफ सफेद चमकीली लाइट लगी हुई थी। वहां की हर चीज सफेद या पीली सी दिख रही थी। डिब्बे में बहुत लोग थे। कुछ फर्श पर बैठे थे, कुछ खड़े थे, कुछ बातें कर रहे थे, कुछ हंस रहे थे। माएँ बच्चों को गोद में लिए हुए थीं। खाने पीने का सामान बेचने वाले डिब्बे में आ जा रहे थे। कौवा खुद को लोगों के बीच पाकर खुश था। कौवा कहीं बैठना चाह रहा था, पर उसे लगातार एक से दूसरी जगह उड़ते रहना पड़ रहा था। रेलगाड़ी के रुकने पर जो जगह खाली होती वो आने वाली सवारियों से भर जाती। कौवे ने डिब्बे से बाहर निकलने का सोचा, पर बाहर बहुत ठंड थी। तभी एक मुसाफिर अपनी जगह से थोड़ा सा खिसका। उसने कौवे के बैठने के लिए जगह बना दी। खाने पीने का सामान बेचने वाले लगातार आ जा रहे थे। कौवे ने बिस्कुट और चाय ली। वो बहुत खुश हुआ। तभी एक भेलपुरी वाला आया। प्याज और मसालों की खुशबू पूरे डिब्बे में फैल गई। उसने एक भेल ली। वो मसालेदार थी। उसने पानी पिया, मिठाई भी ली। जल्द ही train एक लंबी सीटी के साथ रुक गई। ये मुसाफिरों के उतरने का समय था।
आशा है ये कहानी आपको पसंद आई होगी। ये कहानी आपके लिए लाए rekhta, nayidhara और pratham.